The Kerala story film KGF 2 और पठान को भी पीछे छोड़ दिया। the Kerala story film 5 मई 2023 को रिलीज हुई थी और खूब उसका विरोध हुआ था। उस फिल्म में कहा जा रहा है कि मुसलमानों के खिलाफ एजेंडा चलाया गया, प्रोपेगेंडा चलाया गया और विपक्षी नेताओं का कहना था कि बीजेपी 2024 की तैयारी में लग गई है इस फिल्म को लेकर। लेकिन देखी जाए तो हिंदुस्तान के कई सारे प्रदेश में इस फिल्म को बैन कर दिया और कुछ सिनेमा हॉलों ने बैन कर दिया। लेकिन आपको हम बता दें कि the Kerala story आज 14-15 दिन हो गए, लेकिन आज देखी जाए तो kgf2 जैसे बड़ी फिल्म और पठान जैसे बड़ी फिल्मों को पीछे छोड़ दिया है। हम आज the Kerala story की पूरी कमाई बताएंगे कि पूरी कमाई the Kerala story कितनी कर चुकी है आज तक और आगे शायद कितनी कर सकती है। और एक और बात बताते हैं कि बहुत सारे प्रदेश में बैन हुए थे, अब वो कहां-कहां बैन हट गए हैं। लेकिन उससे पहले TV Samachar पे जितने लोग हमें देख रहे हैं और देखते हैं, हमारे दर्शक हैं, उन्हें मैं दिल की गहराइयों से नमस्कार करता हूं, प्रणाम है। और आज the Kerala story की पूरी कमाई बताने वाले हैं, जिस तरह पूरे देश में विरोध प्रदर्शन हुआ था। आपसे बता दें कि the Kerala story की कहानी 30,000 हिंदू लड़कियों को धर्म परिवर्तन यानी मुस्लिम बना दिया गया था। ये the Kerala story की कुछ कहानी है। इसको लेकर पूरे देश में विरोध हुआ था और पूरे देश में विपक्षी नेता कहते रहे कि बीजेपी का एजेंडा है और बीजेपी ने ही इस फिल्म को लॉन्च करवाया है। हालांकि बहुत सारे टीवी चैनल वाले कहे कि ये प्रोपेगेंडा है या बीजेपी का एजेंडा है। आपसे आपसे बता दें कि इतना सारा विरोध करने के बाद भी ये the Kerala story कमाई की दुनिया में सबसे तेज हो चुका है, सबसे आगे हो चुका है। कहा जाता है कि साउथ का kgf2 फिल्म बहुत ज्यादा रुपया कमाई और कहा जाता है कि हिंदी के जाने माने कलाकार, जाने माने एक्टर शाहरुख खान की पठान फिल्म को भी छोड़ चुका है। और ये Kerala Story, Kerala Story की पूरी लागत 28 करोड़ रुपए थी, लेकिन आज 28 करोड़ रुपए की दुगुना तिगुना ज्यादा कमाई कर चुकी है। लेकिन हम शुरुआत करते हैं कि पहले दिन कितनी कमाई हुई। the Kerala story पहले दिन 8 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई कर चुकी थी, यानी 5 तारीख को। और पूरे भारत में 10 दिनों में 136 करोड़ और 76 लाख रुपए की कमाई की Kerala Story पूरे 10 दिनों में भारत में। और भारत का 11वां दिन the Kerala story की कमाई 10 करोड़ 50 लाख रुपए की।
और बारहवें दिन 9 करोड़ पैंसठ लाख रुपए की कमाई की और तेरहवें दिन 9 करोड़ रुपए की कमाई की और चौदहवें दिन 9 करोड़ से अधिक कमाई कर चुकी है। the Kerala story 14 दिन में इंडिया में एक सौ छिहत्तर करोड़ रुपए कमाई कर चुकी है और पूरे दुनिया में 215 करोड़ रुपया Kerala Story कमा चुकी है। मात्र 14 दिनों में 215 करोड़ रुपया कमाई कर चुकी है the Kerala story. और एक और बात बता दें कि पश्चिमी बंगाल में the Kerala story को बैन कर दिया गया था, लेकिन वहां के हाई कोर्ट ने कहा कि इसे बैन हटा दिया जाए और जो हाई कोर्ट के जज हैं वो भी कह रहे हैं कि मैं भी ये सिनेमा देखूंगा, आखिर इसमें सच्चाई क्या है। देखिए, the Kerala story को लेकर ढेर सारा विरोध प्रदर्शन हुआ, लेकिन इतना विरोध प्रदर्शन होने के बाद भी the Kerala story super duper hit हो गई। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि जब इसमें निगेटिव दिखाया गया है तो इस फिल्म को लोग देख क्यों रहे हैं। सोचने वाली बात यह है कि जब मुस्लिमों के खिलाफ एजेंडा चला रही है तो इस फिल्म को लोग इतना क्यों देख रहे हैं। सोचने वाली बात तो यह है, द कश्मीर फाइल कहा जा रहा था कि फ्लॉप हो गया था, वहीं the Kerala story आज कमाई की दुनिया में सबसे आगे निकल चुका है। देखिए, TV Samachar आज पहला दिन का शुरुआत the Kerala story से किया है और TV Samachar ऐसे अब स्टूडियो वाला खबर बताता रहेगा, चाहे वो फिल्मी हो और चाहे वो और भी खबर हो। ऐसी खबरों से जुड़ने के लिए TV Samachar को देखिए। अगर TV Samachar को देखना चाहते हैं यूट्यूब पर या अदर सोसाइट पे, वहां लिखा है एट द रेट TV Samachar और लिखकर सर्च करें, सब्सक्राइब करें, बेबाक पत्रकारिता का साथ दे, समर्थन दें। तब तक ले लेते हैं आपसे अलविदा। देखते रहिए TV Samachar. नमस्कार।